Hello friends, welcome back to my channel. So आज हम सीखेंगे daily use common English word meaning. So let's get start this video. So आज का फर्स्ट वर्ड है कंजूस। कंजूस को English में माइजर कहते हैं। माइजर मीन्स कंजूस। नेक्स्ट वर्ड है चमत्कार। चमत्कार को English में मिरेकल कहते हैं। मिरेकल मीन्स चमत्कार। नेक्स्ट वर्ड है थका हुआ। थका हुआ व्यक्ति, तो थका हुआ को English में एग्जॉस्टेड कहते हैं। एग्जॉस्टेड मीन्स थका हुआ। नेक्स्ट वर्ड है चुगली करना या पीठ पीछे बातें करना, चुगली करना, उसे English में बैक बाइटिंग कहते हैं। बैक बाइटिंग मीन्स चुगली करना। नेक्स्ट वर्ड है दया। दया को English में मर्सी कहते हैं और दयालु या कृपालु को English में मर्सीफुल कहते हैं। दयालु मीन्स मर्सीफुल। नेक्स्ट है शैतान। शैतान को English में डेविल कहते हैं। डेविल मीन्स शैतान। नेक्स्ट वर्ड है मुंहफट। मुंहफट मीन्स जो ज़्यादा ही बोलता है, ज़्यादा बोलने वाले इंसान को English में, हिंदी में मुंहफट कहते हैं और English में ब्लंट। नेक्स्ट वर्ड है अजनबी या अनजान को English में स्ट्रेंजर कहते हैं। स्ट्रेंजर मीन्स अजनबी या अनजान। नेक्स्ट वर्ड है विश्वास। विश्वास करना को English में ट्रस्ट कहते हैं। ट्रस्ट मीन्स विश्वास। नेक्स्ट वर्ड है अंधविश्वास। अंधविश्वास को English में सुपर सस्टेन्स कहते हैं। सुपर सस्टेन मीन्स अंधविश्वास। नेक्स्ट वर्ड है बेचैन। बेचैन को English में नर्वस कहते हैं। नर्वस मीन्स बेचैन। नेक्स्ट वर्ड है गुलाम। गुलाम को English में स्लेव कहते हैं। स्लेव मीन्स गुलाम। नेक्स्ट वर्ड है चालाक। चालाक को English में क्लेवर कहते हैं। क्लेवर मीन्स चालाक। नेक्स्ट वर्ड है पढ़ा लिखा। पढ़े लिखे व्यक्ति को English में लिटरेट कहते हैं। लिटरेट मीन्स पढ़ा लिखा। नेक्स्ट वर्ड है अनपढ़। अनपढ़ व्यक्ति को English में इलिटरेट कहते हैं। इलिटरेट मीन्स अनपढ़। नेक्स्ट है भाग्यशाली। भाग्यशाली को English में फॉर्चुनेट कहते हैं। फॉर्चुनेट मीन्स भाग्यशाली। नेक्स्ट है जिज्ञासु, जिसमें बहुत जानने की इच्छा हो उसे English हिंदी में जिज्ञासु कहते हैं और English में क्यूरियस। क्यूरियस मीन्स जिज्ञासु। नेक्स्ट है मेहनती। मेहनती को English में हार्ड वर्किंग कहते हैं। हार्ड वर्किंग मीन्स मेहनती। नेक्स्ट है बुद्धि। बुद्धि को English में विजडम कहते हैं। विजडम मीन्स बुद्धि। नेक्स्ट है मनोरंजन। मनोरंजन को English में एंटरटेनमेंट कहते हैं। एंटरटेनमेंट मीन्स मनोरंजन। नेक्स्ट है घमंड या घमंडी को English में एरोगेंट कहते हैं। एरोगेंट मीन्स घमंडी। नेक्स्ट है भेदभाव। भेदभाव करना को English में डिस्क्रिमिनेशन कहते हैं। डिस्क्रिमिनेशन मीन्स भेदभाव। नेक्स्ट वर्ड है धोखेबाज। धोखेबाज इंसान को English में चीटर कहते हैं। चीटर मीन्स धोखेबाज। नेक्स्ट वर्ड है भ्रम। भ्रम हो जाना, तो भ्रम को English में इल्यूजन कहते हैं। इल्यूजन मीन्स भ्रम। नेक्स्ट है ब्रह्मचारी। ब्रह्मचारी को English में सेलिबट कहते हैं। सेलिबट मीन्स ब्रह्मचारी। नेक्स्ट है चंचल। चंचल व्यक्ति को English में फिकल कहते हैं। फिकल मीन्स चंचल। नेक्स्ट वर्ड है गाली देना। गाली देना को English में अब्यूज कहते हैं। अब्यूज मीन्स गाली। नेक्स्ट है ढोंगी या पाखंडी को English में हिपोक्रेट कहते हैं। हिपोक्रेट मीन्स ढोंगी या पाखंडी। नेक्स्ट है निराश। निराश को English में डिसअपॉइंटेड कहते हैं। डिसअपॉइंटेड मीन्स निराश। नेक्स्ट है आज्ञाकारी। आज्ञाकारी को English में ओबीडियंट कहते हैं। ओबीडियंट मीन्स आज्ञाकारी। नेक्स्ट वर्ड है बकवास। बकवास को English में नॉनसेंस कहते हैं। नॉनसेंस मीन्स बकवास। नेक्स्ट वर्ड है बेईमान। बेईमान व्यक्ति को English में डिसऑनेस्ट कहते हैं। डिसऑनेस्ट मीन्स बेईमान। नेक्स्ट है गुंडा। गुंडा को English में होलीगन कहते हैं। होलीगन मीन्स गुंडा। नेक्स्ट वर्ड है इशारा। इशारा को English में जेस्चर कहते हैं। इशारा करना मीन्स जेस्चर। नेक्स्ट है हमदर्दी। हमदर्दी को English में सिंपैथी कहते हैं। सिंपैथी मीन्स हमदर्दी। तो दोस्तों ये आज की क्विज़ है, बुद्धि को English में क्या कहते हैं, इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। दोस्तों इस चैनल पर आपको common English word meaning and small English sentences की नॉलेज मिलती है, जिससे आप अपने डे टू डे लाइफ में यूज़ होने वाले English को आसानी से सीख सकते हैं। दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा, वीडियो पसंद आया तो like share and subscribe जरूर कर लीजिए। Thanks for watching.